नमस्कार दोस्तों, धनवान बना देंगी घर में रखी ये छह चीजें, कुबेर भगवान करेंगे वास। दोस्तों, कई बार जीवन में अधिक मेहनत करने के बाद भी इंसान को धन संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे में अगर आप धन की कमी का सामना कर रहे हैं तो ऐसे में आपके लिए vastushastr के उपाय बेहद लाभकारी साबित होंगे। वास्तु के अनुसार घर में कुछ शुभ चीज़ों को रखने से इंसान को आर्थिक तंगी से मुक्ति मिलती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का आगमन होता है। चलिए जानते हैं कि घर में किन चीज़ों को रखने से धन में वृद्धि होती है। नंबर एक, vastushastr के अनुसार घर में Ganesh भगवान की मूर्ति स्थापित करनी चाहिए। ऐसा करना शुभ होता है। हिंदू धर्म से जुड़ी मान्यताओं में Ganesh भगवान को विघ्नहर्ता कहा गया है। ऐसा होने से सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं। नंबर दो, राम भक्त Hanuman ji को कलयुग का जागृत देवता माना गया है। अगर आप आर्थिक स्थिति मजबूत करना चाहते हैं तो इसके लिए घर में पंचमुखी Hanuman ji की फोटो दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाएं और रोजाना इनकी पूजा अर्चना करें। माना जाता है कि ऐसा करने से दरिद्रता खत्म होती है। नंबर तीन, vastushastr अनुसार घर में श्रीफल जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से धन आगमन के मार्ग खुलते हैं, साथ ही आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। वहीं माता लक्ष्मी का निवास आपके घर में बना रहता है, इसलिए घर में Nariyal रखना चाहिए। नंबर चार, vastushastr के अनुसार shankh का घर में होना भी अच्छा माना गया है। shankh को घर के मंदिर में रखना चाहिए। ऐसा करने से वास्तु दोष दूर होता है और घर में सकारात्मकता आती है, धन के संकट दूर होते हैं। नंबर पाँच, कुबेर को धन का देवता माना जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इंसान पर कुबेर जी की कृपा होने से जीवन में कभी भी पैसों की कमी का सामना नहीं करना पड़ता है। ऐसे में आप घर में कुबेर जी की तस्वीर अवश्य रखें। vastushastr की माने तो तिजोरी में भगवान कुबेर की मूर्ति रखने से व्यक्ति को आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। नंबर छः, घर में धातु के कछुए को जरूर रखना चाहिए, क्योंकि कछुए का संबंध भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी से माना जाता है। इसलिए धातु से बने कछुए को घर की उत्तर दिशा में जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से धन समृद्धि घर के सदस्यों के जीवन में बनी रहती है। तो दोस्तों, यह थी वह छह चीज़ें जिनको हमें अपने घर में रखना चाहिए। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।